सरीर में कितना खून होना चाहिए, हीमोगलोबिन सरीर में कितना होना चाहिए, इसकी थोड़ी से बात करते हैं आप सरीर में खून की बात करें तो एक नार्मल रेंज में रहे तो अच्छा है, अगर कम हो जाए तो भी खतरनाक है, जिसको इनीमिया बोलते हैं और अगर ज्यादा हो जाए जिसको पॉली साथीमिया बोलते हैं वो भी खतरना कंडिशन है तो चाहे खून के अधिकता हो जाए चाहे कमी है दोनों ही नुकसान दे है एक चीज़ आप यह समझें कि जो खून की नार्मल वैलू है वो एज पे डिपेंड करती है कि उमर कितनी ह है और ज Edinburgh पर डिपेंड करती है कि male है कि female है तो नार्मल अगर पूरूस की बात करें adult पूरूस की बात करें तो हीमोगलोवीन 14 से ले कि 8 ग्राम पर डेसीलेटर की बीच में होना चाहिए मतलब 14 से 18 पॉइंड की मीच में होना चाहिए जैसे आंप ऐसी ही अगर फीमेल की बात करें, जो एडल्ट फीमेल हैं, उनकी बात करें तो 12-16 ग्राम पर डेसी लीटर हो जाए, मतलब कि फीमेल में थोड़ा सा कम रहता है, मेल के मुकाबले, और अगर दूसरी अवस्थाओं की बात करें, जैसे कि जब छोटा बच्चा होता है, पैदा होता है, उस समय उसका हीमोगलोबिन काफी ज़्यादा होता है, और मैं एक चार्ट आपको दिखाता हूँ, तो सबसे पहले आप जैसे देखें कि नियूबॉर्न है, छोटा हीमोगलोबिन है, वो 17-22 ग्राम पर डेसी लीटर होता है, मतलब काफी ज़्यादा रहता है, शुरुवात के वीक में फिर वो धीरे-धीरे कम होता रहता है, तो जैसे कोई बच्चा पैदा हुआ है, तो अगर उसका हीमोगलोबिन 20-21 बाईस है, तो कोई ये परेशानी की बात नहीं है, और वीक वन में, फस्ट वीक में जो उसका हीमोगलोबिन है, वो 15-20 के बीच में रहेगा, एक महीने पर 11-15 ग्राम पर डेसी लीटर हो जाएगा, और अगर बच्चों की बात करें, जो बच्चे हैं, उनमें हीमोगलोबिन थोड़ा सा कम रहता है, एडल्ट क अटरा होता है, फीमेल के लिए 12-16 होता है, और एक उमर के बाद, जैसे कि 40 साल के बाद, जो नार्मल हीमोगलोबिन की वैल्यू है, वो थोड़ी सी कम हो जाती, क्योंकि एज बढ़ने के साथ खुन जो बनना होता है, वो कम हो जाता है, तो जैसे अगर मेल की बात करें, खुन किसी भी हालत में 11 पॉइंट से कम नहीं होना चाहिए, किसी भी अवस्ता में चाहिए, बच्चे हो, बूढ़े हो, जवान हो, पूरूस हो, महिला हो, 11 ग्राम पर डेसिलीटर से जादा ही होना चाहिए, और अगर जादा की बात करें, तो 18 ग्राम पर डेसिलीटर से ज कर्म होगी आपको ठकान लगए कमजोरी लगए कि शरीर के अलग अलग हिस्सों में आक्सिजन सही से नहीं पहुंचेगी तो सरीर में अलग अलग झाल